राजस्थान, उड़ीसा समेत देश के कुछ राज्यों में सावन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को नाग पंचमी का पर्व मनाया जाता है। नाग पंचमी के दिन पूजा अर्चना करने से जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होती है और सर्प भय से मुक्ति मिलती है। इस बार नाग पंचमी पर दो बेहद शुभ योग भी बन रहे हैं। आइए जानते हैं नाग पंचमी का महत्व, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। हिंदू धर्म में नाग पंचमी के पर्व का विशेष महत्व है। नाग देवताओं को समर्पित यह पर्व देश के कुछ राज्यों में सावन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि यानी 25 जुलाई दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। वहीं कुछ राज्यों में सावन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि यानी 9 अगस्त दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। सावन मास भगवान शिव का प्रिय मास है और इस मास में शिव के गण नाग देवता की पूजा करने का भी विधान है। नाग पंचमी पर मुख्य रूप से आठ नाग देवताओं की पूजा की जाती है और वे हैं वासुकी, ऐरावत, मणिभद्र, कालिया, धनंजय, तक्षक, कर्कोटकस्य और धृतराष्ट्र। इनकी पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और सर्प भय से मुक्ति मिलती है। आइए जानते हैं नाग पंचमी का महत्व, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। नाग पंचमी पर बेहद शुभ योग। सावन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को नाग पंचमी का पर्व मनाया जाता है और इस बार यह शुभ तिथि 25 जुलाई 2024 को है। इस नाग पंचमी की पूजा बिहार, बंगाल, उड़ीसा, राजस्थान आदि इन क्षेत्रों में मनाया जाता है। इस दिन शुक्रादित्य योग, शोभन योग का शुभ संयोग भी रहेगा। वहीं शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि यानी 9 अगस्त को देश के अन्य राज्यों में मनाया जाएगा। पंचमी तिथि की शुरुआत 25 जुलाई सुबह चार बजकर चालीस, पंचमी तिथि का समापन 25 जुलाई मध्य रात्रि एक बजकर उनतीस तक। नाग पंचमी का महत्व। सावन का महीना वर्षा ऋतु का होता है और इस माह में सांप भूगर्भ से निकलकर भूतल पर आ जाते हैं। नाग निकलकर किसी को भी आहत ना कर दें, इसलिए नाग पंचमी का पूजा अर्चना की जाती है। बिहार, बंगाल आदि क्षेत्रों में कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को नाग पंचमी का पर्व पूरे श्रद्धा भाव से मनाया जाता है। शास्त्रों व पुराणों में बताया गया है कि पंचमी तिथि के स्वामी स्वयं नागदेव हैं और इन दिनों सांपों की पूजा करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होगी और घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। इस दिन नाग देवताओं की पूजा करने से कुंडली में मौजूद राहु व केतु से संबंधित दोषों से मुक्ति मिलती है और काल सर्प दोष की पूजा भी करवाई जाती है। पंचमी के दिन इनकी पूजा करने से सभी तरह की रुकावट दूर रहती है और मनुष्य को सांपों के भय से मुक्ति भी मिलती है। पुराणों में बताया गया है कि नाग देवता पाताल के स्वामी हैं, इसलिए नाग पंचमी या किसी भी अन्य पंचमी के दिन व्यक्ति को भूमि की खुदाई करने से बचना चाहिए। नाग पंचमी पूजा विधि। नाग पंचमी के दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर शिवालय में पूजा अर्चना करें।
और फिर व्रत का संकल्प लें। इसके बाद घर के मेन गेट, घर के मंदिर और रसोई के बाहर के दरवाजे के दोनों तरफ खड़िया से पुताई करें और कोयले से नाग देवताओं के चिन्ह बनाएं। आजकल नाग देवताओं की फोटो बाजारों में भी मिल जाती है, आप उनका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद पूजा अर्चना करें और दूध अर्पित करें। घर के नाग देवताओं की पूजा करने के बाद खेतों या फिर ऐसे स्थान पर दूध का कटोरा रख दें जहां सांपों के आने की संभावना हो। नाग देवता की पूजा पूजा में सेवई और चावल बनाएंगे। फिर ना देवताओं की दूध और जल से स्नान करवाएं और धूप, दीप, नैवेद्य अर्पित करें। इसके बाद सच्चे मन से नाग देवताओं का ध्यान करें और फिर आरती करें। आरती करने के बाद नाग पंचमी की कथा का पाठ भी करें।
एक ऐसा मंदिर
मंदिर जहां भोलेनाथ पर गिरती है बिजली, कई टुकड़े के बाद फिर जुड़ जाता है शिवलिंग। सावन का महीना बेहद शुभ माना जाता है। यह हिंदुओं, विशेषकर शिव भक्तों के लिए बहुत खास होता है। इस पूरे माह लोग भगवान शिव की आराधना करते हैं। इस साल सावन की शुरुआत 22 जुलाई 2024 से होगी। तो आइए इस पावन अवसर के शुरू होने से पहले बिजली महादेव मंदिर की महिमा के बारे में जान लेते हैं। सावन, जिसे श्रावण माह के नाम से भी जाना जाता है, यह हिंदू कैलेंडर का सबसे महत्वपूर्ण महीना है। इस दौरान भक्त भगवान शिव की पूजा करते हैं। श्रावण माह हिंदुओं, विशेषकर शिव भक्तों के लिए बहुत महत्व रखता है। ऐसी मान्यता है कि यह वही पावन समय है जब देवों के देव महादेव धरती पर अपने भक्तों के कष्टों को दूर करने के लिए आते हैं। इस साल सावन की शुरुआत 22 जुलाई से होगी। वहीं जब सावन को कुछ ही दिन शेष रह गए हैं, तो आइए भारत के प्रसिद्ध शिवधाम बिजली महादेव मंदिर पर नजर डालते हैं, जिनकी महिमा का गुणगान दूर दूर तक फैला हुआ है। हिमाचल प्रदेश में ऐसे कई दिव्य मंदिर विराजमान हैं जिनकी महिमा का गुणगान जितना भी किया जाए उतना कम है। आज हम बात कर रहे हैं कुल्लू कुल्लू घाटी के सुंदर गांव काशवरी में स्थित बिजली महादेव मंदिर की, जिसके चमत्कार की चर्चा दुनिया भर में है। इस पवित्र धाम में हजारों लोग हर साल दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। यह धाम 2460 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ऐसा कहा जाता है कि इस कल्याणकारी मंदिर में भोलेनाथ के ऊपर हर 12 साल में एक बार बिजली गिरती है, जिसके पश्चात शिवलिंग कई टुकड़ों में बंट जाता है। लेकिन इससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि मंदिर के पुजारियों द्वारा एक प्राचीन लेप से जोड़े जाने पर यह शिवलिंग पुनः जुड़ जाता है। कहते हैं कि लेप के लिए कुछ प्राचीन सामग्री व दाल के आटे, अनाज और मक्खन आदि से बने पेस्ट का उपयोग किया जाता है। हालांकि इस रहस्य को अभी तक कोई समझ नहीं पाया है। बता दें, इस पवित्र धाम में भक्तों की भारी मात्रा में भीड़ उमड़ती है।
इसके साथ ही लोगों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही अगर आप इस पवित्र महीने में महादेव के किसी भी मंदिर जाते हैं तो आपकी सभी बातें सीध हो जाती हैं और आपके मन में जो भी इच्छा होती है वो अपने आप ही पूर्ण होने लगती है, क्योंकि आपको तो पीटीए ही है कि भोलेनाथ कितने भोले होते हैं। और साथ ही सावन के पावन महीने में आपको भोले बाबा के सभी मंदिरों में जाकर दर्शन भी करने चाहिए ताकि महादेव की कृपा आपके ऊपर ज्यादा हो सके। हिंदू धर्म में सावन के सोमवार का बड़ा धार्मिक महत्व है। पुरोहितों के अनुसार बहत्तर साल बाद यह शुभ संयोग है। यह श्रावण माह पंच सोमवारी है। सावन मास का बेसब्री से इंतजार कर रहे शिव भक्तों के लिए बहत्तर साल बाद अद्भुत संयोग बन रहा है। इस बार सावन महीने की शुरुआत और समाप्ति दोनों सोमवार के दिन से होगी। उनतीस दिनों के सावन महीने में कुल पांच सोमवार पड्डी रहे हैं। साथ ही प्रीति और आयुष्मान योग के साथ सिद्धि योग का भी अद्भुत संगम है। ऐसे महायोग में देवाधिदेव महादेव की पूजा अर्चना करने वाले आस्थावानों पर भगवान शिव की विशेष कृपा बरसेगी। सावन में बने चार शुभ संयोग। श्री लोधेश्वर महादेवा मंदिर के पुजारी वीरेंद्र शास्त्री के अनुसार इस सावन महीने में नक्षत्र कई अद्भुत एवं दुर्लभ संयोग बना रहे हैं। इससे भगवान शिव को प्रिय सावन महीना दुर्लभ व सर्व मनोकामना सिद्धि वाला होगा। यह संयोग करीब बहत्तर सालों बाद बन रहा है। अगर इस महासंयोग में विधि विधान से शिव भक्त भगवान शिव की आराधना करते हैं तो उनके सभी मनोरथ पूर्ण होंगे। पंचांग के अनुसार सावन महीने में चार शुभ संयोग बन रहे हैं। पहला कि सावन की शुरुआत भगवान शिव के दिन सोमवार से हो रही है, वहीं यह श्रावण माह पंच सोमवारी है, यानी इस बार श्रावण महीने में पांच सोमवार होंगे। श्रावण महीने की शुरुआत सोमवार को होगी तो इसका समापन पर भी सोमवार को होगा। भक्तों को उनतीस दिन भगवान शिव की पूजा का अवसर मिलेगा। वहीं इसमें सार्वर्थ सिद्ध योग बन रहा है। इसी संयोग में महीने की शुरुआत होगी। इसके साथ ही सोमवार में प्रीति योग और आयुष्मान योग का महासंयोग बन रहा। भगवान शिव को अति प्रिय सावन महीने का सोमवार पहला दिन है। इसी के साथ अद्भुत संयोग भी है कि इस बार सावन महीने की शुरुआत सोमवार से हो रही है और समापन भी सोमवार को हो रहा है। सावन के सोमवार को बाराबंकी के श्री लोधेश्वर महादेव का जलाभिषेक करने के लिए महादेवा मंदिर में लाखों श्रद्धालु जुटेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन ने सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए हैं। लखनऊ सीमा से लेकर बाराबंकी के महादेवा तक चार जोन और नौ सेक्टर बनाए गए हैं। श्रद्धालुओं की भीड़ पर नजर रखने के लिए ड्रोन कैमरे के साथ ही।